यहां दी गई जानकारी जियोतिश पर आधारित है तथा केवल सूचना के लिए दी जा रही है TV9 Digital इसकी पुष्टी नहीं करता है यहां बताए गए किसी भी उपाय को करने से पहले संबंधित विशय के एक्सपर्ट से निजी दौर पर सलह अवश्य ले नमस्कार एस्ट्रो साइंस में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अंजली और मेरे साथ है एस्ट्रो साइंटिस्ट गुरुदेव जीरी वशिष्ट जी सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है हर वेक्ति की कुंडली ग्रहों से प्रभावित होती है कुंडली में ग्रह शुब और अशुब दोनों प्रखार का प्रभाव डालते हैं अगर कुंडली में ग्रह मजबूत स्थिती में होता है तो जातक को लाब मिलता है वहीं कुंडली में किसी ग्रह के कमजोर होने से उसका नुकसान भी भुगतना पड़ता है इसी क्रम में आज हम कुंडली में चंद ग्रह की स्थिती के बारे में बात करेंगे साथी साथ जानेंगे आपकी राशी का पूरे दिन का हाल भी अपने कारेक्रम को शुरू करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कुंडली में चंद्रमा कमजोर है इसका कैसे पता लगाया जा सकता है। मा को बार बार अपना जीवन चलाने के लिए किसी भी प्रकार के कंप्रमाईज करने पड़े। सुच्विशनों को अपने खिलाव पाकर के और सहक सहक के जीवन अगर जीने वाले हालात बने और घर में कलेश का वातावरन लगाता रहे तो इनसान को समझ ना चाहिए कि उसका चंद्रमा खराब है। और इसके साथ ही जिन प्रॉपर्टियों पे अपना हक बनता है वो किसी भी दबाव के अंदर छोड़नी पड़े या बिकार हो या बिक जाए तो समय लेना चाहिए कि चंद्रमा खराब है। बच्चा बहुत जड़ा सोच विचार वाला हो चोटी उमर से ही सोच विचार वाला हो लेकिन पड़ाई को पूरा ना कर पा रहा हो तो समय लेना चाहिए कि चंद्रमा खराब है। और इसी चंद्रमा को खराब को अच्छा करने के लिए ही भोले नात की पूजा का विधान बना है, जो सुबह के वक्त में हम जल लेते हैं, और जाकर के जल भोले नात को अर्पित करते हैं, कच्छी लसी बना करके सबसे उत्म ये उपाय है, और इसके साथ में देशी घी का द ऐसे लोग खार रोई थोड़े से चावल और थोड़ी सी कुजा मिश्री यानि कि धागे वाली मिश्री लेकर के मंदिर में देते रहेंगे तो इन सारी मज़ीपतों से भी बचाव रहेगा, जीवन स्पूत होगा, मां सुख पाएगी और बच्चा भी सुख पाएगा. तो चंद्रमा को मजबूत कैसे किया जा सकता है, इसके बारे में गुरुदेव से आगे भी जानेंगे, लेकिन उससे पहले हम अपने आज के राशी फल की शुरुवात करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं, मेश, व्रशव और मिथुन राशी वालों की कैसा रहेगा आज का द कि आपने विश्वास बढ़ाने के लिए चान्दी का कोई प्रियोग किया जाए, तो वो कैसे करना चाहिए, किस रूप में करना चाहिए? जब भी चंदर्मा कुछ खराब पोजिशन में होता है, इनसान डबल माइंडे होता है, कन्फियोजन में पढ़ता है, और ये जो कन्फियोजन है, ये ही अपने कॉन्फिडेंस को भी डाउन करता है, और ऐसी अवस्था के अंदर सामने वाले को सुपर समयना और अपने करने के लिए आपको दो प्रकार के उपाई करने पड़ेंगे, एक वो जो आपके और मंदल के अंदर चंदर्मा की एनर्जी को मजबूत करें, वो चांदी की डिब्बी लेकर के उसके अंदर मां से, दादी से, नानी से, चावल बरवा करके अगर उसको जेब में रखते है तो चंदर्मा मजबूत होता है, लेकिन उसको और मजबूत अगर करना है, और ये आप चाहते हैं कि दूसरे ग्रहों का परभाव इस पे ना रहे और आप पूरे दरड निश्चे के साथ अपने जीवन को जीएं और जिन्दी में आगे बढ़ें, तो एक चांदी की ठाली लेकरके उसमें गंगा जल भरिये और उसे अलमारी में रखिये, क्योंकि आदमी दिन के अंदर तीन चार बार अलमारी तो खोलता ही है, तो ऐसी वस्टा के अंदर अलमारी के अंदर जब थाली के अंदर गंगा जल आप रखेंगे, जब भी अलमारी आप खोलेंगे, तो व के अंदर आगे बढ़ने के लिए ये दो उपाई बहुत अच्छी तरह से आपकी मदद करें आगे बढ़ते हैं अब जानते हैं करक सिंग और कन्या राशी वालों का इंतजार खत्म करते वे उनकी लिए कैसा रहेगा आज का दिल गुरुदेव अगर कुंडली में किसी के चं कारेय कुछ भी आप करते हैं तो आपके लिए आती हो तब होगा और जो सबसे बड़ी बात है चंदर मा की कमजोस थिति के अंदर घर के अंदर कलेश पढ़ते हैं मा को तुम्हारी बात बुरी लगती है कोई ने कोई और आमको मा की बात बुरी लगती है तो जब इन दिनो के अंदर कलेश जाला घर में बढ़ने लगे उन दिनों के अंदर अगर थोड़ी कम를 दिन के यंदर रहे तो आप अच्छा रह'RE हैं और लेकिन आप अपके अपने हाथ में है अपने कामकाज को मजब बनाना लेंदिन करना बेचना तो ऐसी वरचा में मह अगर अगर बुरा मान भी जाए आपको कुछ चार बाते सुना भी दे अगर आप उसकी बात का बुरा माने बिना उसके पाउं हाथ लगा करके काम पे फिर निकलते हैं फिर आप किसी भी परकार के चांदी के लेंदिन करके देखिए आपको उसमें नुकसान नहीं होगा हाँ थोड़ी कमजोर ही रह सकती है लेकिन नुकसान नहीं होगा और वो जो मैंने एक उपाई बता रखा है कि मा से चांदी की डिबी में चाबल भरवा के जेब में रखना ये आपको ज़्यादा अच्छी मजबूती परतान करेगा तो देखे चांदी का उपयोग आप कैसे कर सकते हैं अपने चंद्रमा को मजबूत करने के लिए ये गुरुदेव आपको बता रहे हैं गुरुदेव अगर चंद्रमा को मजबूत करना हो तो क्या किसी खास वस्तु का दान भी करना चाहिए चंदर्मा को मजबूत करने के लिए सबसे उत्तम तो भोले नात की पूजा है और भोले नात की पूजा के अंदर मिश्टान भोग साथ में लगाना ये सबसे उत्तम है और चंदर्मा को बहुत मजबूत करने के लिए आपके लिए बहुत ही उत्तम मुपाई आप देखते हैं कि आर्ती जब भी होती है मंदर की सुवे की भी शाम की अगर उसके अंदर आप पतासे या मिश्री ये लगातार ले जाकर के اور कई महीनों तक अगर सुवे शाम की आर्ती के अंदर ये परशाद के रुभ में पतासे और मिश्री चड़ाते हैं परनाम करके अशीरवाद ले करके आते हैं परमात्मा का तो ये चंदरमा की सबसे उत्तम वाली स्थिती को बनाता है मन को शांत करता है धैरे रखता है सोच विचार की ताकत देता है और सोच विचार के सार कैसे किसी काम को सफलता पूर्वक करके निकलना है ये सारी चीजे दे करके प्रॉपर्टी और वहन के सुख तक बनाने में आपकी मदद करता है सुबह शाम आरती में जाना आपका अपने पर ही ऐसाना किसी और पर नहीं है और अब अपने special element की बात करते हैं जानते हैं गुरुदेव से आज का वास्तु उपाई गुरुदेव ये बताईए कि क्या धारदार चीजे रखने की कोई खास दिशा होती है धारदार दिशा यानि के राहू आप इसमें चाकू, छुरी, तलवार ये सारी चीजे हो जाती है तो ये आलवेज दक्षिन की तरफ ही रखने चाहिए दक्षिन के साइड वहाँ पर रखा हुआ राहू यानि की तीसरे घर का राहू ये आलवेज शुब होता है नुकसान नहीं देता, मंगल की हद में होता है, मंगल की दिशा है, उर्जा मंगल की होती है तो ऐसी वस्था के अंदर आवेश में आकर के हत्यार उठाना चलाना इनसे बचाव रहता है और वहाँ एक्सिरेंट के हलाद भी नहीं बनते हैं तो वासू के अनुसार दक्षिन दिशा हत्यारों को रखने के लिए सर्वोतम मानी जाती है अगर खोट हो चीक है, अभी थोड़े देर पहले गुरुदेव आपने बताय था कि अगर चंद्रमा को मजबूत करना हो तो भगवान शिव को आप रसन करिए, भगवान शिव की पूजा करिए लेकिन भगवान शिव की पूजा किस हद तक लापधायक होती है चंद्रमा को मजबूत करने के लिए भगवान शिव वो हैं जो पूरा परिवार चलाते हैं बगवान शिव अपनी पत्नी पर भी स्नेल उटाते हैं और अपने बच्चों को भी उतना ही प्यार करते हैं और आप देखिए बगवान शिव के यहां एक कितनी बड़ी विधमना है और वो विधमना क्या है वहीं पर माधुर्गा का शेर और वहीं पर बैल इन दोनों की दो पूस्ती नहीं होती लेकिन दोनों साथ रहते हैं और वहीं पर मुशक राज भी होते हैं तो आप देखके देखिए कि इसका मतलब क्या है मतलब ये कि अगर सारी अच्छी और बुराईयों को एकठा रखना है परिवार को सही चलाना है सब की सह करके चलना है और दुश्मनों को भी एक करके चलना है परिवार के अंदर ये आपस में जो विवाद होते हैं इसके लिए चंदर की उपासना यानि की भोले नाथ की उपासना आप भोले नाथ का सब्रूप देखिए क्या है उन्होंने मस्तक पर अपने चंद्रमाधारन किया हुआ है वहां से गंगा बैय रियलिटी में ये बताया गया है कि जितना ज़्यादा धहरे रखेंगे और थोड़ा थोड़ा करके समय पार होने देंगे किसी भी चीज की जल्दबाजी अगर नहीं करेंगे तो परिवार बहुत अच्छा चलेगा और हमें भोले नाथ के सवरूप में नमश्वाय का करते हुए अगर हम रोज जल चड़ाते हैं फूल फल अर्पित करते हैं कुछ ना कोई चावल मीठा मिश्री ये अर्पित करते रहते हैं भोले नाथ की ये पूजा आपको अनंत ग्यान धैर्या परिवार को चलाने के युक्ति सुखों को कमाने के युक्ति ये सब कुछ द जेड़े करके जवानी से उस वस्ताकी तरफ रोडवस्ताकी तरफ लेकर के जाता है बुढापी की तरफ लिएक जाता है ताकि ताकि वही परिवारा जो आपने पूरी जिनदागी जोड के रखा आ वो आपके लिए सुख कमाकर कर युक्त अगर आप भी चाते हैं आपके पूजा यानि कि चंद्रमा को मजबूत बना करके रखना आपके लिए अती उत्तम गुनकारी रहेगा और अब आई ये आगे बढ़ते हो जानते हैं तुला व्रशक और धनुराशी वालों के लिए कैसा रहेगा आजकर गुर्देव जभी भी हमने देखा है कि छोटे बच्चे जब उनका अन्यप्रासन किया जाता है तो चांदी के बरतन में उन्हें खिलाया जाता है सबसे पहला जो भोजन है उसी चांदी के बरतन से चखाया जाता है चांदी के बरतन में बच्चों को खिलाना क्यों इतना मातुपोन है? बिटा अब तुमने पूछी लिया है तो इसका खुलासा करते हैं चांदी के बरतन बच्चे की शिशोवस्था से लेकर के और इंसान की व्रद वस्था तक करना बहुत बहुत गुनकारी है हमारे शरीर के अंदर लगभग 70% पानी होता है और पानी के अंदर हमारे अंदर जो है वो खारा पानी है वो उतना ही खारा है जितना की समुंदर के अंदर पानी खारा है इतना ही हमारे शरीर के अंदर खारापन मिलता है ये बिल्कों scientifically proven चीज है हमारे आंसू वो भी वही है तो reality में इसका खारापन जब बढ़ता है तो बिमारीय लगती है और इसके खारेपन को balance करने के लिए अगर कोई pure धातू है जिसके साथ में जैमस अंदर नहीं जाते उल्टा चांदी का भी छोटा छोटा कन अगर हम अंद जितनी भी बेमारीय है वह इंसान को कभी नहीं लगती और पानी जisions अगर कोई ब्यमारिय ना लगे तो इनसान के भी मसल्स स्टांग रहते हैं मुआएं वरन्हर dalla मशल्स के ऊपर अटाएक आता है तो ऐसे वस्था के अंदर चांदी के बर वर्तणों के अंदर खाना-खान अम्रित में माना जाता है तो इसलिए यह नियकी प्यूरिफाई करके बीमारियों से बचाने का थाम करता है बच्चा कोई भी हो आदमी हो बढ़ा हो बुड़ा हो उन लोगों को तो सारी उमर चांदी के घिलाज में पानी पिना चाहिए चांदी की थाली में रख करके खाना खाना चाहिए तब उनका जीवन अच्छा रहता है वरना उनके मसल्स जल्दी तूट जाते है और बुढ़ापे में धिलापन शरीर का उनको ज्यादा सताने लगता है तो इसी लिए बच्छे को चांदी के बर्तन में ही अनिप्रासन कराना चाहिए जाने धातों की पाइल बहुत ही कम देखने को मिलती है तो और तो के इस मुख्य गहने में चांदी का प्रियोग कितना महत्वर रखता है कि तुमने मेलाओं की बात करी है इसका मिलब वन्शागे बढ़नाने की ताकत उनी में है अगर तुम चंद्रमा की बात कर रही हो तो धर्ती के उपर जब पहले ओस बाद में बर्फ उसके बाद में जब वो पानी बना पानी के साथ में काई बनी उस काई के अंदर जब जीवन उत्पन होने लगा यानि कि बुद्ध बना अंडे बने शुक्र का मिश्रिन आया वहां से जीवन शुरू हुआ और सबसे पहले आया क्या मत्से आवतार तो रियालिटी में औरतों के लिए चांदी अमरित में है और जितनी उनके तन के उपर चांदी रहेगी औरत को काम करते हुए थकावट नहीं होती कारण ये पायल पायल के भारी से भारी पायल पहन के रखना यानि कि जितनी नौर्बल होती है ये एक्यू प्रेशर का काम करती है जिसके चलते हुए जो हमारी AD के उपर जिसे गिटा बोलते है उसके उपर का जितना हिस्सा होता है यह मनी बन पाउं की तरफ का होता है यहाँ पर हमारी सारी नसे लगी हुई है वो नसे जो लगातार खून बनाती रहती है red cells, white cells यह बनाती रहती है तो इसलिए जो औरत पायल धारन करके रहती है उसके white cells, red cells हमेशा बने रहते हैं उसके अंदर धैर्या बना लेता है दूसरी बात औरत को पूरा दिन पूरा परिवार भी संभालना होता है आज कल तो वो काम भी संभालती है बाद में परिवार भी संभालती है कितनी बार उनको उपर नीचे होना पड़ता है कहीं उचतना पड़ता है कभी डिबा निकालना कभी बच्चे को उठाना ऐसे बहुत सारे काम है जो मर्द कम करते हैं और तेजला करते हैं तो ये कमर इनका हमेशा साथ दे इनके शरीर के जोड इनका साथ दे और इनके स्वासे में कभी भी दिक्कत ना आए दर्द ना बने इसके लिए औरत को चांदी के बिशुए पहनने बहुत जरूरी है मैं आभी थाबित कर देता हूँ जिनकी भी कमर पाउं के अंदर दर्द होता है वो जो हाथ की ये मिडल फिंगर है इसके बिलकुल जड़ में जाकर के इस तरह से आप इसको गुमाके देखिए दबाके इसके अंदर बहुत दर्द मिलेगा आपको और उसके बार ये रिंग फिंगर होती है इसकी जड़ में जाकर के इसको गुमाके देखिए बहुत दर्द होगा यानि की कहने का मनला ये मिडल फिंगर और ये रिंग फिंगर इन दोनों के जोड जो है ये शनी से संब्ध रखते हैं तो ऐसी वस्षा के अंदर ओरते अगर बड़ी उंगली और उसके साथ की उंगली के अंदर बिश्वे पैन के रखती है तो ये जो मसाज करने पर ये ठीक हो रहा है वो मसाज चांदी करती है उनका क्योंकि बार बार आप देखो वो खुल जाएंगे फिटाइट करना पड़ेगा, खुल जाएंगे फिटाइट करना पड़ेगा, वहाँ एक pressure maintain करके रखते हैं जिसके कारण औरतों को कभी भी कमरपाओं के दर्द नहीं होते हैं और जो अंगूठे में बिच्वा डालते हैं, अंगूठे में बिच्वा डालने का ये विधान है कि ऐसे में जितनी भी सुस्ती, अलर्जी और चेचड़ापन ये अंगूठे के अंदर ये एक्यूप्रेशर यानि कि ये बिच्वा बना करके डालना ये औरत के सभाव को खिल हुआ हस्मुख मना देता है और जो वारत हस्ते हस्ते परिवार चलाती है बेटा वो तो वैसे भी देवी की तरह पूजी जाती है तो अगर आप चाहती है कि आप देवी की तरह हस्ते हस्ते पूरे परिवार को चलाए आपको देवी की तरह पूजा जाए तो पाउं के पाइल जरूर धारन करें और ये वाली जो दवाई ये वाला जो उपाए आपको सदा, सुखी, स्वास्त, तंद्रोस और खुश रखें तो देखे, गुरुदेव ने आज की कारेक्रम में आपको बताया है, अगर आप अपने चंद्रमा को मजबूत करना चाहते हैं, तो चांदी उसके लिए सबसे उत्तम उपाए है, किन माइनों में कैसे उसको धारन क्या जा सकता है, ये भी गुरुदेव ने पूरे कारेक्रम क दौरान आपको बताया है, अगर आप जीवन में कामियाबी चाहते हैं, आप आर धन और लाब चाहते हैं, तो गुरुदेव के बताये हुए उपाए जरूर फॉलू करें, उम्मीद करते हैं आपको आज का विशे पसंद आया होगा, कल आपके सामने लेकर आएगे एक और जो आपके complicated life को बना देगा, आसान और खुश्यों से भरपूर, अगर आप हमारे गुरुदेव से मिलना चाहते हैं, या personally उनसे बात करना चाहते हैं, तो आप contact कर सकते हैं, call करें 9999-0522 पर, जाधर जानकारी के लिए आप astro science app डाउनलूट करना ना भूले, फिलाल समय हो आपसे इजाजत लेने का आप बने रहे हमारे साथ, और हमारे astro scientist गुरुदेव जीडी वशिश्टी जी के साथ देखना ना भूले, astro science रोजाना सुभे 8 बजे, नमस्कार